तो हेलो एंड welcome again दोस्तों। देखो कल रात से एक न्यूज गर्मा गर्म तरीके से, ज़बरदस्त तरीके से ट्रेंडिंग पे चल रही है, लगातार चर्चों पे चल रही है। कौन सी कि Dunki movie जो है पोस्टपोन हो चुकी है या फिर होने वाली है। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताऊं यहाँ पर वीडियो शुरू करने से पहले कि ये ऑफिशियली अपडेट नहीं आई है, ऑफिशियली मेकर्स की तरफ से ये चीज़ नहीं आई है। बट जहाँ से भी ये न्यूज़ रिवील हो रही है, जहाँ से भी ये चीज़ आ रही है, वो भी ट्रस्टेड सोर्सेस हैं, जहाँ पर उनकी 80 टू 90% ऐसी न्यूज़ या फिर ऐसी कोई भी चीज़ जब वो रिवील करते हैं तो सही ही होती है। लेकिन यस, अभी तक ऑफिशियली ये चीज़ नहीं आई है, बट मे बी चांसेस हो सकते हैं कि मूवी पोस्टपोन हो गई हो। देखो दुनिया भर की प्रिडिक्शन सेट करी जा रही है, दुनिया भर की थ्योरी सेट करी जा रही है फैंस के द्वारा और कुछ एक मेकर्स के द्वारा भी, छोटे मोटे जो मेकर्स होते हैं या फिर छोटे मोटे जो ट्विटर हैंडलर्स होते हैं उनकी बात कर रहे हैं। अभी Times of India, Hindustan Times वो भी देख रहा हूँ मैं, वहाँ पर भी ये चीज़ चल रही है कि सालार जो है सोलो रिलीज होने वाली है दिसंबर में, मतलब 22 दिसंबर में। Dunki जो है पोस्टपोन होने वाली है और ये लंबी पोस्टपोन होगी, अभी नहीं होगी, समर में पोस्टपोन होने वाली है, ऐसी न्यूज़ भी निकल कर आ रही है। बट ये चीज़ कितनी सही है कितनी नहीं वो आगे जाके पता लग जाएगा। अभी अभी बात करेंगे इस सारी चर्चाओं पर, लेकिन मैं आपको बताऊं जब से ये Dunki और सालार का क्लैश वाली न्यूज़ अराउंड आज के 14 से 15 दिन हो चुके हैं इस न्यूज़ को लगातार मार्केट में बने रहने पर, आज भी ये तड़कती भड़कती ट्रेंडिंग पर चल रही है। जबकि टाइगर 3 का अनाउंसमेंट हो चुका, टाइगर 3 का टीजर जब आ चुका था, टाइगर 3 का ट्रेलर आ चुका था, उसके बाद एनिमल, तो ऐसी बहुत सी बड़ी बड़ी मूवीज आ चुकी थी। उसके बाद भी जो Dunki Vs salaar ये जो न्यूज़ है ये भाई साहब ठंडी होने का नाम ही नहीं ले रही है। तो फैन बेस पर ज़बरदस्त तरीके से लड़ाई चल रही है सोशल मीडियाज़ पर। एक फ़ैन दूसरे के फ़ैन को गालियाँ दे रहे हैं, दूसरे वाले फ़ैन पहले वाले सुपरस्टार के फैंस को गालियाँ दे रहे हैं या पहले वाले सुपरस्टार को, मतलब प्रभास के फ़ैन शाहरुख खान को, शाहरुख खान के फ़ैन प्रभास के फैंस को। तो यही चीज़ बहुत ज़बरदस्त तरीके से अभी तक देखने को ही आ रही थी, रोज़ ये चीज़ें चल रही हैं। अभी तक 14 से 15 दिन हो चुके हैं लगातार, लेकिन अब जो है ना बड़े स्तर पर ये चीज़ देखने को मिल रही है। लेकिन वही चीज़ की अभी ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया गया है। I don't know कि ये सालार का बिग फ़ैन है या प्रभास का बिग फ़ैन है, इसलिए इसने ऐसी न्यूज़ रिवील करी है, बट who knows. लेकिन वही बात है कि यार Dunki जो मूवी पिछले साल ही बनके या फिर तैयार हो चुकी होगी, ये मूवी कब से रिलीज होने के लिए बैठी पड़ी है। दूसरी तरफ शाहरुख खान के पास पठान और जवान का इतना सॉलिड बूस्टर है, इतनी सॉलिड ब्रांडिंग है कि यहाँ सर अगर कोई भी मूवी Dunki के लिए सीधा सीधा क्या अजम्पशन बन रहा है, क्या इमेजिनेशन बन रही है कि जब ये दोनों मूवी हिट गई हैं तो Dunki भी ऑब्वियसली बढ़िया ही होगी, ज़बरदस्त होगी। लेकिन सालार एक बार पोस्टपोन हो चुकी है और अगर ये अब पोस्टपोन हो जाती तो ये मजाक बन के रह जाएगा सालार का, यानी प्रभास का। तो दूसरी तरफ प्रशांत नील ये बंदा बिल्कुल पीछे हटने वाला नहीं है और ये हटना भी इसलिए नहीं चाहता क्योंकि आगे आने वाले टाइम पर के जी एफ थ्री आने वाली है तो वो अलग समय खाएगी।
आने वाले टाइम थ्री आने वाली है, वो अलग समय ट्वेंटी नाइन आने वाली अगले साल पुष्पा टू है,
कल की ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन प्रभास की वो मूवी भी आने वाली है अगली साल, उसके बाद पुष्पा टू है। तो बहुत सी बड़ी बड़ी मूवी लाइन पर लगी पड़ी हैं।
पर ये अभी रिलीज़ करते हैं,
अगर ये अभी नहीं रिलीज़ करते हैं, अगर इस क्लैश से अगर ये डर जाएंगे तो आगे तो और भी बड़ी बड़ी फिल्में हैं, तो क्लैशेस इन्हें झेलना ही पड़ेगा।
और भी बड़ी बड़ी फ़िल्म
एक बार के लिए ये कदम उन्हें उठाना ही पड़ेगा और वो इन्होंने उठा लिया है। बाईस दिसंबर को सालार रिलीज होनी ही होनी है। बट Dunki का क्या होने वाला है ये पता नहीं लग पा रहा है।
नहीं होनी क्या होने वाला है पता नहीं लग पा रहा है।
दूसरी तरफ कुछ एक जगह ये भी सुनने में आ रहा है कि पोस्ट प्रोडक्शन में काम ख़त्म नहीं हुआ है, उसका काम चलना है।
ये भी सुनने वाला है खत्म नहीं हुआ है, काम करना है।
तो भाई साहब राजकुमार हिरानी ये एक ऐसा डायरेक्टर है जो पहले से प्री प्लान्ड रहता है, इनके पास मूवी पूरी बनी हुई है।
कुमार हिरानी एक ऐसा डायरेक्टर प्लान पूरी बनी हुई है, टीजर ट्रेलर बना शाहरुख खान
I think teaser trailer भी इनके पास बना ही होगा। दूसरी तरफ जब शाहरुख खान ने ऑफिशियली अपने मुंह से ये किसी इंटरव्यूज़ में, किसी इंटरव्यूज़ में नहीं, जवान के ब्लॉकबस्टर हिट के सेलिब्रेशन में ये अपने मुंह से ही रिलीज़ करा था, रिवील करा था कि बाईस दिसंबर को Dunki को आ जाना है।
जवान के सेलिब्रेशन
तो यहाँ तक यार देख के लग नहीं रहा है कि Dunki अभी पोस्टपोन हो जाएगी।
आ जाना है, यहाँ हो
तो इस चीज़ का कंफर्मेशन कब होगा? इस चीज़ का कंफर्मेशन मुझे लग रहा है तभी होगा जब नवंबर में या फिर कभी भी पहला जब टीजर आ जाएगा किसका, Dunki movie का।
नवंबर में टीजर
अगर जब टीजर आ जाता है वहाँ पर release date, official release date Dunki की रिवील हो जाएगी।
टीजर आ जाता है, ऑफिशियल
वैसे ऑफिशियली तो रिलीज हो ही गई है कि बाईस दिसंबर को आनी है, लेकिन टीजर के साथ ये अनाउंस कर देंगे कि या पोस्टपोन हुई है या नहीं हुई है।
अनाउंस कर देंगे या नहीं हुई है।
फिलहाल अभी के लिए ऑफिशियली ये रिपोर्ट नहीं आई है, ऑफिशियली मेकर्स की तरफ से ये चीज़ रिवील नहीं करी गई है। बट फैन वॉर ज़बरदस्त तरीके से देखने को मिल रहा है।
फैन वॉर
मतलब ये वही सिनेरियो फिर से जनरेट हो गया जब जवान के सामने अट्ठाईस सितंबर को सालार आनी थी, लेकिन सालार पोस्टपोन हो गई थी।
सालार लेकिन सालार पोस्टपोन हो गई।
तब शाहरुख खान के फैंस ने प्रभास का और प्रशांत नील का, मतलब सालार का बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाया था।
खान के प्रभास
अब क्या कहते हैं, कल से जो देखने को मिल रहा है सालार का और प्रभास के जो फैंस हैं वो शाहरुख खान का ज़बरदस्त तरीके से मजाक उड़ा रहे हैं, ज़बरदस्त तरीके से मतलब ट्रोल कर रहे हैं।
और
फाइनली जब ऑफिशियली ये रिलीज हो जाएगा तब हम मान के चलेंगे। फिलहाल अभी मैं नहीं मान रहा कि Dunki Postponed हो गई है। अगर मेकर्स की तरफ से ये आ जाता है तो डेफिनेटली उस पर एक नई वीडियो अपलोड कर दी जाएगी, बना दी जाएगी। फिलहाल के लिए Dunki Vs Salaar, आप किसको सपोर्ट करते हैं इस टाइम पर, और कौन सी मूवी ज़बरदस्त तरीके से बिजनेस करने वाली है, कौन सी मूवी किसको खाने वाली है, साउथ बेल्ट में किसका राज रहने वाला है, नॉर्थ बेल्ट में किसका राज रहने वाला है, तो जो भी आपकी राय है नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर बता के जाना। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।